हेलो एवरीवन, एस एस में आप सबका स्वागत है। तो लास्ट वीडियो हम डिस्कस कर रहे थे नीट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के बारे में। हमने जो, मैंने जो है लगभग तीन वीडियोस के ऊपर अपलोड कर दिया है और आज जो है लास्ट वीडियो है और लगभग जो है 2019 के ऑलमोस्ट सभी क्वेश्चंस जो है इसमें कवर हो चुके हैं, ठीक है। तो अब देखते हैं, देखो इसमें देखो पहला क्वेश्चन क्या है। देखो तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है इस वीडियो में, the manganate and permanganate ions are tetrahedral due to. हमें बताना जो मैग्नेट या पर मैग्नेट आयंस हैं, ठीक है, वो टेट्राहेड्रल हैं क्यों? जिसके ऑप्शन थे, ऑप्शन में बता रखा था कि उसमें P pi P pi bonding है, पी पाई डी पाई है या डी पाई डी पाई है, मतलब इस टाइप का जो है क्वेश्चन के ऑप्शन थे। तो अब देखते हैं कि इसमें टेट्राहेड्रल है क्यों होता है। देखो अगर मैं मैग्नेट की बात करूँ, ठीक है, एम एन और पर मैग्नेट, ठीक है, मैग्नेट होता है M N O four two negative और पर मैग्नेट होता है M N O four negative, क्या M N O four negative होता है जैसे, ठीक है, तो एक M N, M N O four negative. अगर मैं इसका स्ट्रक्चर बनाऊँ तो M N O four two negative का स्ट्रक्चर बनेगा M N double bond O, यहाँ पे होगा डबल बॉन्ड साथ में एक ओ, ओ के ऊपर नेगेटिव चार्ज, ओ के ऊपर नेगेटिव चार्ज। अगर मैं यहाँ पे बताऊँ, ठीक है, ये होता है, अगर यहाँ पे एम एन ओ फोर का बनाऊँ तो एम एन, ठीक है, डबल बॉन्ड ओ, साथ में यहाँ पे होगा double bond O, double bond O और एक ओ के ऊपर नेगेटिव, इस टाइप का जो स्ट्रक्चर होता है यहाँ पे, ठीक है। अगर मैं इनकी बात करूँ, इनका जो है मतलब इसमें जो बॉन्डिंग होगी वो कौन सी होगी, देखिए आप लोगों को पता है, जो अगर मैं ऑक्सीजन की बात करूँ, ऑक्सीजन का electronic configuration outer most shell होता है two S two two P four, यानी कि ऑक्सीजन के पास तो डी वाला होता ही नहीं, तो ऑक्सीजन का तो फॉर श्योर जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करेगा ऑक्सीजन का तो होगा पी पाई, ठीक है। तो मतलब इसमें जो बॉन्डिंग होगी वो होगा पी पाई ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है। एक तो ये देख लेना ऑप्शन में, और सेकंड क्या है यहाँ पे जो एम एन का, एम एन की बात करो, देखो अब मैंगनीज, मैंगनीज क्या है, डी ब्लॉक एलिमेंट है, ठीक है। और अगर इसकी बात करूँ यहाँ पे जो डी ऑर्बिटल्स जो है, डी ऑर्बिटल्स का जो इलेक्ट्रॉन होंगे, जो डी ऑर्बिटल होंगे वो वैकेंट होंगे, तो यहाँ के जो मैंगनीज का होगा वो जो बॉन्ड होगा वो डी ऑर्बिटल होगा, तो यानी कि जो ऑर्बिटल जो बॉन्ड आएगा वो आएगा d pi of manganese and plus P pi of oxygen. ये जो है इसका राइट ऑप्शन आ जाएगा, जिस भी ऑप्शन में लिख रहा होगा कि जो मैंगनीज का डी पाई बॉन्ड होगा और, और ऑक्सीजन का पी पाई बॉन्ड होगा, ठीक है, वो इसका ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे बॉन्डिंग कैसे होगी, d pi P pi bonding होगी, ये दोनों ऑप्शन में ही d pi P pi bonding होगी, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है which will make the basic buffer. इसमें जो है बेसिक बफर कौन आएगा, यहाँ पे ऑप्शंस दे रखे हैं, ठीक है। मान लो अगर मैं ऑप्शंस में क्या है C S three C O H की फिक्स कंसंट्रेशन और इतने एम एल अगर यूज़ करूँ तो मतलब कौन से इसमें बेसिक बफर बनाएगा, तो इसके लिए आपको बेसिक बफर होना पता होना चाहिए। बेसिक बफर क्या होता है, बेसिक बफर मतलब बफर क्या होता है, विच रेजिस्ट, मान लो जो है मतलब अगर मान लो उसमें कोई भी चेंज हो वो उसको रेजिस्ट करेगा, ठीक है। अगर मान लो पीएच चेंज करो तो बफर क्या होता है, पीएच को रेजिस्ट करता है, पीएच को चेंज नहीं होने देता। हमें बताना है कि इसमें मान लो कौन सा जो है मतलब बेसिक बफर बनाएगा। इसके लिए हम देखते हैं पहले सबसे पहला ऑप्शन, फर्स्ट ऑप्शन में क्या है C S three C O H. अगर मैं फर्स्ट ऑप्शन की बात करूँ, फर्स्ट ऑप्शन में दिया मुझे C S three C O O H, इसको मैं अगर मैं एन ओ एच मिलाऊँ तो आपको पता है कि यहाँ पे जो बनेगा वो क्या बनेगा, C S three C O O N A plus पानी, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, फर्स्ट वाले ऑप्शन में हंड्रेड एम एल और जीरो पॉइंट वन मोलर, इसका हंड्रेड एम एल और साथ में कितना लिया है, प्लस मतलब कोमा डाल के देखो जीरो पॉइंट वन मोलर लिया है, ये कितना लिया है हंड्रेड एम एल और ये भी जीरो पॉइंट वन मोलर लिया है। अगर मैं इसके मिली मोल्स निकालूँ, मिली मोल्स कैसे आएंगे, यानी कि इसको अगर मैं मल्टीप्लाई करूँ, ठीक है, पॉइंट वन को हंड्रेड से अगर मल्टीप्लाई करूँ तो यहाँ पे ten millimole C S three C O H के होंगे, इसके ऐसे ही यहाँ पे इसके होंगे टेन मिली मोल, ठीक है। देखो एट द रिएक्शन, अब जब रिएक्शन जीरो थी, जब यहाँ पे कुछ मतलब स्टार्टिंग में क्या होगा, ये टेन मिली मोल प्रेजेंट होगा, ये टेन मिली मोल प्रेजेंट होगा, ठीक है, C S three C O N A नहीं बनेगा। जब रिएक्शन चलेगी, ठीक है, रिएक्शन जब होगी तो रिएक्शन होने के बाद क्या होगा, टेन मिली मोल और टेन मिली मोल इसका रिएक्ट कर देंगे, ठीक है, एट टाइम जी मतलब एट टाइम मान लो इन्फिनिटी जब टाइम पूरा हो जाए तो रिएक्शन यहाँ पे क्या होगा, जब ये बनेगा ये टेन मिली मोल बनेगा और उस टाइम पे कितना हो जाएगा, जीरो जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो बेसिक बफर क्या होता है, बेसिक बफर मैंने आपको बताया कि मतलब बेसिक बफर क्या है, जो अपने अंदर मतलब बफर जो मतलब कोई भी पीएच चेंज को रेजिस्ट करे। बेसिक बफर क्या होगा, बेसिक बफर कब कैसे बनता है, बेसिक बफर बनाने के लिए एक तो उस मतलब वहाँ पे बेस होना चाहिए और उसका एक साल्ट होना चाहिए विद स्ट्रॉन्ग acid, ठीक है। बेसिक बफर बनाने के लिए हमारे पास बेस चाहिए वीक और साल्ट चाहिए विद स्ट्रॉन्ग acid, यानी कि जैसे ये जैसे यहाँ पे मान लो बेस है और साथ में कोई स्ट्रॉन्ग acid हो, उसका साल्ट हो, उससे जो है बेसिक बफर बनेगा, ठीक है। तो लेकिन अगर मैं बात करूँ यहाँ पे एट टाइम टी रिएक्शन करने के बाद यहाँ पे बेस ही नहीं बचेगा, बेस ही नहीं बचेगा तो ये बेसिक बफर नहीं बनाएगा, यानी कि जो है बेसिक बफर नहीं बनाएगा। अब मैं बात करता हूँ सेकंड वाले ऑप्शन की। सेकंड वाले ऑप्शन में क्या लिखा है, एच सी एल रिएक्ट करेगा N H four O H के साथ और it will form. तो अब आप, आप लोगों को पता है, देखो अगर H C L N H four react करेगा, ठीक है, ये क्या बनाएगा N H four C L plus पानी, acid base reaction है सिंपल, ठीक है। अब देखो इसमें क्या क्या होगा, एच सी एल यहाँ पे लिखा है, एच सी एल है हंड्रेड एम एल और जीरो पॉइंट वन मोलर, ठीक है। एच सी एल कितना है हंड्रेड एम एल और साथ में जीरो पॉइंट वन मोलर, ठीक है। इसके कितने मिली मोल हो जाएंगे, टेन मिली मोल, टेन मिली मोल इसके हो जाएंगे। और N H four O H की बात करूँ, N H four O H कितना है टू हंड्रेड एम एल और जीरो पॉइंट वन मोलर, ठीक है। तो इसके क्या चाहिए हमें, two hundred into zero point one ये आ जाएंगे ट्वेंटी मिली मोल। अब देखते हैं एट टाइम जीरो जब रिएक्शन नहीं प्रोसीड हुई थी तो ये कुछ नहीं बना होगा, ठीक है। एट टाइम टी जब मतलब रिएक्शन जो है इन्फिनिटी मतलब जब रिएक्शन कंप्लीटली बन जाएगी तो हो जाएगी। तो अब देखते हैं इसमें यहाँ से क्या टेन मिली मोल ये रिएक्ट होगा और देखो अब वन वन रेशो में ये जो रिएक्ट कर रहा है, ठीक है। आप लोगों ने पढ़ा होगा केमिकल काइनेटिक्स में कि वन वन रेशो मतलब वो पढ़ा होगा ना सिंपल एक्सटेंट ऑफ रिएक्शन, या फिर मैं बात करूँ रेट ऑफ रिएक्शन कि फिक्स प्रोपोर्शन में जो है रिएक्शन रिएक्ट करता है। तो ये जीरो, अगर यहाँ से भी टेन रिएक्ट करेगा तो यहाँ पे बचेगा टेन और ये जो कितना बनेगा ये बनेगा टेन और ये मतलब बनेगा ये भी टेन बनेगा, ठीक है। इसको हमें नहीं लेना ना। तो अब देखो एट टाइम मतलब इन्फिनिटी जब टाइम मतलब रिएक्शन कंप्लीट हो जाएगी तब क्या होगा, जो बनने वाला प्रोडक्ट होगा, देखो यहाँ पे N H four O H बन रहा है, N H four O H क्या है, एक बेस है, ठीक है। तो मतलब इस टाइम पे यहाँ पे एक बेस भी प्रेजेंट है और साथ में एक उस बेस का साल्ट विद स्ट्रॉन्ग acid वो भी प्रेजेंट है, ठीक है, यानी कि उसका साल्ट भी प्रेजेंट है। तो यानी कि सेकंड वाले ऑप्शन में क्या बन जाएगा, ये बेसिक बफर बना लेगा, ठीक है। सेकंड वाला ऑप्शन क्या बनाएगा, सेकंड वाला ऑप्शन जो है बेसिक बफर बनाएगा।
अब मैं बात करता हूँ वैसे ऑप्शन सी और ऑप्शन डी की, एक बार देख लेते हैं कि वो बेसिक बफर बनाएंगे या नहीं बनाएंगे, ठीक है। तो मतलब फॉर द मतलब वैसे मतलब उसके लिए जो है, ठीक है, देखने लेते हैं। तो अगर मैं थर्ड ऑप्शन की बात करूँ, थर्ड ऑप्शन में क्या है, hundred M L point one molar H C L. अगर मैं बात करूँ फोर थर्ड ऑप्शन में क्या है साथ में, एच सी एल रिएक्ट करेगा एन ए ओ एच के साथ, और सिंपल ये बना लेते हैं N A C L plus water, ठीक है, थर्ड ऑप्शन की बात कर रहा हूँ। तो अब यहाँ पे कितना है, hundred M L point one molar, यानी कि यहाँ पे टेन मिली मोलर होगा ये, और एन ए एच भी hundred M L point one molar, यानी कि ये भी कितना होगा, टेन मिली मोलर होगा, ठीक है। और मतलब ये जो है मतलब अगर यहाँ पे स्टार्टिंग में कुछ नहीं होगा, लास्ट में खत्म हो जाएगा, टेन मिली मोलर बना लेगा। और ये सिंपल जो है न्यूट्रल रिएक्शन है, ठीक है, एसिड बेस रिएक्शन है, जो बनने वाला सोल्यूशन होगा यहाँ पे न्यूट्रल बनेगा, ठीक है। सेम ऐसे ही मैं फोर्थ वाले का देख लूंगा। फोर्थ वाला क्या है, फिफ्टी एम एल और point one molar N O H है, ठीक है, और साथ में यहाँ पे twenty five M L point one molar C H three C O H है। अगर आप फोर्थ वाले की रिएक्शन लिखूँ, रिएक्शन लिखूँ अगर मैं यहाँ पे, ये क्या बनेगा, फोर्थ वाले में एन ए ओ एच जो है रिएक्ट करेगा C H three C O H से, तो ये बनाएगा यहाँ पे C H three C O O N A plus पानी, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, यहाँ पे देखो आप फिफ्टी एम एल और पॉइंट वन मोलर है, यानी कि पाँच मिली मोल, और यहाँ पे आएगा टू पॉइंट फाइव मिली मोल। यहाँ पे फाइव मिली मोल इसके और टू पॉइंट फाइव मिली मोल इसके प्रेजेंट होंगे एट टाइम जीरो पे, जब यहाँ पे कुछ भी नहीं होगा, जब टाइम मतलब एट टाइम मतलब इन्फिनिटी मैं कहूँ जब टाइम हो जाएगा, ठीक है, जब सारे सारा एक जो मतलब लिमिटिंग रिएक्टेंट है वो रिएक्ट कर जाएगा, तो ये बचेगा टू पॉइंट फाइव मिली मोल, ये बचेगा पूरा रिएक्ट कर जाएगा और ये बनेगा टू पॉइंट फाइव मिली मोल, ठीक है। अब देखो यहाँ पे बात करता हूँ, क्या ये बफर है, यहाँ पे भी साल्ट तो प्रेजेंट है, इसका भी, ये भी साल्ट प्रेजेंट है, और यहाँ पे भी बेस प्रेजेंट तो है, लेकिन ये बफर नहीं है, ये बफर नहीं है, जो है बेसिक सॉल्यूशन होगा। वो कैसे, मैंने आप लोगों को बताया था कि जो बफर क्या होता है, बेसिक बफर होगा जिसमें वीक जो बेस है वो वीक होगा और साथ में स्ट्रॉन्ग एसिड का साल्ट होगा। लेकिन यहाँ पे बात करूँ, यहाँ पे जो बेस है आप देख सकते हो एन एच एक स्ट्रॉन्ग बेस है, ठीक है, तो अब एन एच जो है एक स्ट्रॉन्ग बेस है, तो यहाँ पे जो बेस स्ट्रॉन्ग होगा जिसकी वजह से मैं कह सकता हूँ कि ये बफर नहीं बनेगा, तो इसका ऑप्शन क्या आ जाएगा, सेकंड ऑप्शन। जो बफर बनेगा वो कौन सा बनेगा, सेकंड वाला जो है इसका बफर बनेगा, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे पूछा है which of the following diatomic molecular species, जहाँ पे सिर्फ सिर्फ पाई बॉन्ड बनेगा according to M O T, molecular orbital theory के अकॉर्डिंग, इनमें किसके पास सिर्फ पाई बॉन्ड बनता है, ठीक है, आपको एम ओ टी पढ़नी पड़ेगी। तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं अगर हम, ठीक है, तो मतलब सिंपल ऐसा था, sigma one S, sigma star one S, sigma two S, sigma star two S, ठीक है, पाई टू पी एक्स बराबर पाई टू पी वाई बनता है, ठीक है। और यहाँ पे मतलब क्योंकि देखो अगर मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे, यहाँ पे जो दो टाइप के होते हैं, एक एक में एस पी मिक्सिंग होती है, एक में एस पी मिक्सिंग नहीं होती, ठीक है। तो उसके डिपेंड करता है कि पाई टू पी एक्स पहले आएगा, सिग्मा टू पी जेड पहले आएगा, ठीक है, फिर आएगा सिग्मा टू पी जेड, फिर आता है pi star two P X two P Y, ठीक है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का आपको पता है नाइट्रोजन के पास तीन नाइट्रोजन का स्ट्रक्चर होता है, ऐसे होता है एन ट्रिपल बॉन्ड एन, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, एक सिग्मा बॉन्ड होता है और दो पाई बॉन्ड होते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे लेकिन हमें बताया कि किस स्पीसीज सिर्फ और सिर्फ ओनली पाई बॉन्ड की बात कर रही है, ओनली मतलब सिर्फ किसके बीच में पाई बॉन्ड होगा बताना है, ठीक है। अगर मैं बात करूँ सी टू की, सी टू के पास बारह इलेक्ट्रॉन होते हैं, अगर इसका बॉन्ड ऑर्डर निकालूँ, ठीक है, बॉन्ड ऑर्डर का आपको मतलब एक ट्रिक होती है कि मतलब पता होगा इसका बॉन्ड ऑर्डर आएगा टू, ठीक है। अगर मैं सी टू की बात करूँ ना तो सी टू में एक्चुअल में क्या होता है, सी डबल बॉन्ड सी, और आपको एक चीज़ बताऊँ, सी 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 टू में दोनों बॉन्ड हो गए, ये जो है पाई बॉन्ड ही होंगे, ठीक है, दोनों के दो बॉन्ड जो है पाई बॉन्ड होंगे, ठीक है। इसका एग्जाम्पल आ जाएगा सी टू। अगर मान लो एग्जाम में आपको पूछे ना साथ में बी टू और सी टू, ये याद रखना, बी टू और सी टू में दोनों में क्या होता है पाई बॉन्ड होते हैं। बी सिंगल बॉन्ड, बी जो बॉन्ड बनेगा जो है पाई बॉन्ड होगा, सिग्मा बॉन्ड नहीं होगा, और सी डबल बॉन्ड सी, इसमें जो दोनों के दो बॉन्ड होंगे वो पाई बॉन्ड होंगे, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा सी टू। एग्जाम में वो बी टू भी पूछ सकता है, ठीक है। बेरिलियम और ऑक्सीजन, ऑक्सीजन में एक सिग्मा बॉन्ड बनता है, एक पाई बॉन्ड बनता है, ठीक है। बेरिलियम में भी जो है सिग्मा बॉन्ड होता है, ठीक है। ये हम निकाल सकते हैं एमओटी के बेसिस पे, ठीक है। इसमें एसपी मिक्सिंग वगैरह का वो रहता है, ठीक है, मतलब फॉर मतलब उसका जो है वो लगेगा, एसपी एसपी मिक्सिंग का कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन था नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड या पाई बॉन्ड कितने बनेंगे पेंट टू इन फोर आइन में। बहुत ईजी होता है, सिग्मा बॉन्ड जो भी जितने भी सिंगल बॉन्ड होंगे वो काउंट कर लेंगे, डबल बॉन्ड और या फिर ट्रिपल बॉन्ड के जो भी बॉन्ड होते हैं वो पाई बॉन्ड हम काउंट कर लेंगे। ऑप्शन गिवन है पेंट टू इन फोर आइन। अगर मैं बात करूँ एक दो तीन चार पाँच, पाँच कार्बन तो पेंट आ जाएगा, टू पे होगा इन डबल बॉन्ड होगा, थ्री फोर पे होगा ट्रिपल बॉन्ड। अगर मैं इनकी वैलेंसी पूरी करूँ यहाँ पे एक एच आ जाएगा, वैलेंसी पूरी है यहाँ पे ए वन टू थ्री फोर, ठीक है, वन टू थ्री यहाँ पे फोर, यहाँ पे एक एच, दूसरा एच और तीसरा एच, ठीक है, जो इसके मतलब पूरे पूरे बॉन्ड हो जाएंगे। अगर मैं इसकी बात करूँ, काउंट करूँ, अगर सिग्मा बॉन्ड काउंट करूँ, ये single bond sigma sigma sigma, ये भी सिग्मा बॉन्ड होगा, एक सिग्मा होगा, ये सिग्मा होगा, ये वाला बॉन्ड सिग्मा, ये सिग्मा, ये सिग्मा और ये सिग्मा। अगर मैं काउंट करूँ इनको एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, टोटल दस सिग्मा बॉन्ड होंगे इसमें। और अगर मैं पाई बॉन्ड की बात करूँ, यहाँ पे पाई बॉन्ड देखूँ तो जो भी डबल बॉन्ड होगा वो पाई बॉन्ड होगा, ये वाला जो बॉन्ड होगा ये होगा पाई बॉन्ड, और यहाँ पे जो है दो ये वाले पाई पाई बॉन्ड होंगे, यानी कि यहाँ पे दो टोटल जो है तीन पाई बॉन्ड होंगे। तो अगर यहाँ पे पेंट टू इन थ्री फोर आइन का पूछा जाए तो इसमें जो है दस सिग्मा बॉन्ड होंगे और थ्री पाई बॉन्ड होंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, विच ऑफ द फॉलोइंग, इनमें से आपको बताना है कि सीरीज में से कौन सा जो है spectrum of hydrogen fall in visible region, ठीक है। आपको पता है जो हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम होता है उसमें हमें लाइंस मिलती हैं, कौन कौन सी, Lyman, Balmer, Paschen, Brackett, Pfund, ठीक है। और आप लोगों को पता है जो लाइमन होगा, लाइमन हमें मिलती है यूवी रीजन में, ठीक है, लाइमन मिलती है हमें यूवी रीजन में। उसका जो बाल्मर होती है, बाल्मर मिलती है हमें विजिबल रीजन में, और बाकी जितनी भी लाइन होती है वो सभी सभी मिलती है हमें आईआर रीजन में, ठीक है। ये चीज़ आपको याद कर लेना। तो क्वेश्चन में वही पूछा कि इनमें से कौन सी लाइन जो है विजिबल रीजन में वेरी करेगी, तो इसका आंसर आ जाएगा बाल्मर। बाल्मर होता है, बाल्मर जो है विजिबल रीजन में आता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है मैच द फॉलोइंग, इनको आपको मैच करना है, सिंपल स्ट्रक्चर बताना है कैसे कैसे होगा इनका एक काइंड ऑफ है, ठीक है। फर्स्ट है एक्स सी एफ फोर की बात करूँ मैं, आपको पता है एक्स सी एफ फोर का स्ट्रक्चर कैसा होता है, सिंपल एक्स यहाँ पे एफ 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 इस टाइप का स्ट्रक्चर होगा, यहाँ पे लोन पेयर और यहाँ पे लोन पेयर। अगर मैं बात करूँ एक्स सी एफ फोर का स्ट्रक्चर होता है स्क्वायर प्लेनर, ठीक है, तो इनको मैच करना है तो ए के साथ क्या आ जाएगा, स्क्वायर प्लेनर, ए के साथ आ जाएगा ये वाला, ठीक है। नेक्स्ट है एक्स सी एफ सिक्स, ठीक है, एक्स सी एफ सिक्स कैसा होता है, अगर मतलब आप लोगों को इसके लिए जो मतलब वेस्पर थ्योरी वगैरह पढ़नी पड़ेगी, उसके अकॉर्डिंग जो है इनके स्ट्रक्चर डिटरमाइन होते हैं। अगर मैं एक्स सी एफ सिक्स की बात करूँ, एक्स सी एफ सिक्स में यहाँ पे एक्स सी एफ सिक्स का स्ट्रक्चर जो है इस टाइप का होगा, यहाँ पे F F F F, sorry sorry sorry, यहाँ पे मैंने एक्स सी एफ सिक्स लिख दिया, ठीक है। अगर मैं एक्स सी एफ सिक्स के स्ट्रक्चर की बात करूँ तो एक्स सी ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर होगा, F F F F F F, ठीक है, छः बॉन्ड होंगे। आप लोगों को पता है जो एक्सी होता है, एक्सी के पास आठ इलेक्ट्रॉन होंगे और छः तो बॉन्ड बना देगा, और यहाँ पे एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी प्रेजेंट होगा। इस लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होने की वजह से जो ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर था, ये ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर चेंज हो जाएगा डिस्टोर्टेड ऑक्टाहेड्रल में, ठीक है। तो एक्स सी एफ सिक्स का स्ट्रक्चर कैसा होगा, डिस्टोर्टेड ऑक्टाहेड्रल, ये आ जाएगा इसके साथ। अब नेक्स्ट है X C O F four, X C O F four का स्ट्रक्चर होगा X C double bond O, यहाँ पे जो है चार एफ होंगे, ठीक है। और इस स्ट्रक्चर को हम कह देंगे, यहाँ पे जो है एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा, इसको हम कह देंगे स्क्वायर पिरामिडल, ठीक है। देखो यहाँ पे स्क्वायर प्लेनर शेप बनेगी, ये जो है यहाँ पे स्क्वायर प्लेनर शेप बनाएगा एफ ई एफ ई सारे मिलके, ठीक है। और टोटल अगर यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ है तो इसके जो है पिरामिड एक काइंड ऑफ एक बॉन्ड बाहर की तरफ निकलेगा, जिसकी वजह से एक्स यू एफ फोर होगा स्क्वायर पिरामिडल। और X C O three, X C O three का स्ट्रक्चर होता है सिंपल पिरामिडल, जैसा कि अमोनिया का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। अगर मैं आपको ड्रॉ करके दिखाऊं तो ऐसा होगा X C double bond O double bond O double bond O और यहाँ पे लोन पेयर, जैसे कि अमोनिया का होता है, ठीक है। अमोनिया में ऐसे होता है ना एन एच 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 यहाँ पे लोन पेयर, तो इसका भी स्ट्रक्चर होता है पिरामिडल, जो मैच करने का था ये जो है मैच हो जाएंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, which is the what is the correct thermal stability order. इसमें जो है थर्मल स्टेबिलिटी ऑर्डर बताना है, इसमें सही कौन सा होगा। देखो आप लोग को बताऊं thermal stability, thermal stability मतलब टेम्परेचर के साथ साथ स्टेबिलिटी, ठीक है। यहाँ पे कंपाउंड गिवन है H two E, H two E मतलब ई यहाँ से इनमें से कोई भी हो सकता है, यानी कि H two O, H two S, H two S E, H two T E और एच टू पी ओ, ठीक है। Oxygen, sulphur, selenium, tellurium, polonium, इनका जो है आपको थर्मल स्टेबिलिटी का ऑर्डर बताना है। अब देखो थर्मल स्टेबिलिटी यानी कि यहाँ पे हाइड्रोजन लॉस होने की टेंडेंसी, जितना बड़ा साइज होगा, जितना ज़्यादा साइज गैप होगा, साइज डिफरेंस होगा, ठीक है, उतना इजीली एच डोनेट हो जाएगा। जितना ज़्यादा साइज डिफरेंस होगा उतना इजीली एच डोनेट हो जाएगा। अगर मैं इस बॉन्ड की बात करूं, ठीक है, यहाँ पे जो है अगर मैं बात करूं एच टू पी ओ, मान लो पी ओ का साइज ये रहा और एच का साइज इतना है, तो ठीक है। और अगर मैं एच टू ओ की बात करूँ, ओ का साइज ये रहा और एच का साइज ये रहा, ठीक है। तो यानी कि जितना बड़ा साइज हो, जितना बड़ा साइज होगा साइड एटम का पोलोनियम का, तो उतना वीक बॉन्ड होगा, ठीक है। उसका मतलब हाइड्रोजन कॉन्ट्रीब्यूशन कम होगा ना। तो अगर मैं इसकी थर्मल स्टेबिलिटी ऑर्डर की बात करूं तो एच टू ओ जो है सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा थर्मली, फिर आएगा एच टू एस, फिर आएगा एच टू एस ई, फिर आएगा एच टू टी ई और फिर आएगा एच टू पी ओ, ठीक है। ये जो है इसका थर्मल स्टेबिलिटी का ऑर्डर है, ठीक है। Water H two S, H two S E, H two T E और एच टू पी ओ, यानी कि साइज ज़्यादा और एच जो है इजीली डोनेट हो जाएगा, ठीक है। तो हम कह सकते हैं अगर रिड्यूसिंग एजेंट पूछे सबसे ज़्यादा रिड्यूसिंग मतलब कौन सा होगा, ठीक है, वो आएगा एच टू पी, क्योंकि जल्दी जो है हाइड्रोजन को लॉस कर देगा। सबसे जल्दी रिडक्शन किसको होगा, ठीक है, सबसे जल्दी सॉरी हाँ रिड्यूसिंग एजेंट कौन सा होगा, एच टू पी ओ, ठीक है। अगर नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट स्टेटमेंट. इसमें जो है इसमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी है पी सी एल फाइव के अकॉर्डिंग, ठीक है। कुछ मतलब स्टेटमेंट दे रखा है पी सी एल फाइव को लेकर, तो इसमें इनकरेक्ट कौन सी होगी। पहला क्या है, मैं पहले पी सी एल फाइव का स्ट्रक्चर बना देता हूँ, आप लोगों को पता है पी सी एल फाइव का स्ट्रक्चर कैसे होता है, ट्राइगोनल बाईपिरामिडल, ठीक है। मैं बात करूँ यहाँ पे पी, यहाँ पे होगा C L, C L, C L और एक जो है ये होंगे यहाँ पे दो सी एल ऐसे होंगे, ठीक है। यहाँ पे जो है ट्राइगोनल बाईपिरामिडल स्ट्रक्चर होगा और ये जो है मान लो ऐसे ये ट्राइगोनल शेप बना रहा होगा, ठीक है। अब देखो पूछा क्या है इसमें जो है इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, इनमें से जो स्टेटमेंट कौन सी है वो इनकरेक्ट होगी, वो बताना है हम लोगों को। तो इनकरेक्ट पहला क्या है, टू एक्सियल पीसीएल बॉन्ड का एंगल एक सौ अस्सी। देखो आप लोगों को पता है अगर ट्राइगोनल बाईपिरामिडल ज्योमेट्री है तो ये बॉन्ड होगा इक्विटोरियल, ये बॉन्ड होगा एक्सियल, ठीक है। अब इसमें कहा है कि टू एक्सियल पीसीएल बॉन्ड का एंगल एक सौ अस्सी डिग्री, ये तो ठीक है, दोनों का एंगल एक सौ अस्सी डिग्री होता है, ठीक है। <coughs> तो मतलब फर्स्ट तो स्टेटमेंट ठीक है, ट्रू है, मैं लिख देता हूँ ट्रू है। सेकंड क्या है, axial PCl bond are larger than equatorial PCl, ठीक है। हाँ ये स्टेटमेंट भी ठीक है, जो एक्सियल बॉन्ड होता है जनरली साइज में लार्जर होता है, ऑलमोस्ट इनका अगर मैं साइज की बात करूँ टू फोर्टी नैनोमीटर के आस, पिकोमीटर के आसपास के होता है। और इसकी बात करूँ तो मैं मतलब अगर मैं बात करूँ इसकी, ये इक्वेटोरियल वाला ऑलमोस्ट छोटा होता है, लगभग टू जीरो फाइव के आसपास का होता है पिकोमीटर साइज इसका, ठीक है। तो ये ठीक है जी हाँ। तो एक्सियल बॉन्ड जो है लार्जर होता है, तो ये स्टेटमेंट भी ट्रू है। हमें बतानी है इनकरेक्ट कौन सी आएगी, PCl molecule is non reactive, ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, क्योंकि आपको पता है अगर मैं पी सी एल फाइव को अगर मैं थोड़ा सा हीट भी कर दूँ तो ये पी सी एल थ्री और सी एल टू में टूट जाता है, ठीक है। तो नॉन रिएक्टिव तो नहीं है, क्यों? क्योंकि जो axial bond, axial bond large है और एक्सियल बॉन्ड जो है इजीली मतलब टूट जाते हैं। तो ये वाली स्टेटमेंट क्या आ जाएगी, फॉल्स आ जाएगी। तो इसका इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है, सी वाली, ठीक है। तो ये जो है इनकरेक्ट स्टेटमेंट आएगी, सी वाली स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, सी वाला। नेक्स्ट क्या है, three equatorial PCl bond make an angle of one twenty degree, हाँ ये तो ठीक है, इनमें एक सौ बीस डिग्री एंगल होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट है which one is the malachite ore, ठीक है, इनमें से जो है मेलाचाइट कौन सा है बीच में से, तो आप लोगों को पता है, ठीक है, मेलाचाइट और मतलब ये तो याद करने वाला है, सिंपल मेलाचाइट और कहते हैं कॉपर कार्बोनेट हाइड्रोक्साइड को मेलाचाइट कहते हैं। तो ये कॉपर हाइड्रोक्साइड नहीं, मतलब जो मैं बात करूँ तो मेलाचाइट क्या होता है, ठीक है, कॉपर कार्बोनेट हाइड्रोक्साइड, तो ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, अब आंसर बचता है ये, तो यही आएगा, ठीक है। और इवन अगर देखो आपको अगर एग्जाम में ऐसे लिखो ना C U C O three C U H two, ये भी आंसर ठीक है। अगर एग्जाम में सिर्फ ऐसे लिखो C U C O three into O O H twice, ये भी जो है ठीक है, दोनों के दोनों मैलाचाइट होंगे, ठीक है, जो है मतलब ग्रीन कलर का काफ़ी अच्छा सा स्टोन होता है, ठीक है। नेक्स्ट है which of the following is a narrow spectrum antibiotic, इनमें से जो है नैरो स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक कौन सा है, इसका आंसर आएगा पेनिसिलिन, ठीक है। एंटीबायोटिक्स दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं ब्रॉड रेंज होते हैं, ठीक है, और कहते हैं नैरो रेंज, ब्रॉड स्पेक्ट्रम और नैरो स्पेक्ट्रम, ठीक है। नैरो स्पेक्ट्रम मतलब जो कुछ फिक्स, अ, मतलब कम, अ, क्या कह सकते हैं उसको, मतलब नैरो रेंज के लिए यूज़ करते हैं, नैरो रेंज ऑफ बैक्टीरिया के लिए यूज़ करते हैं, वो होते हैं नैरो, ठीक है, स्पेक्ट्रम। तो इसका आंसर आ जाएगा पेनिसिलिन, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the most suitable reagent for the following conversation is, ये जो है इसमें से सबसे सुटेबल रिएजेंट कौन सा है। अब देखो क्या है, ये है हमारे पास, अ, एल्काइन, ठीक है, एल्काइन से मैंने एल्कीन बनाया, यानी कि इसमें क्या है, इसका रिडक्शन हुआ, ठीक है। अब इनमें से देखना है कौन सा रिड्यूसिंग एजेंट कौन सा सबसे बेस्ट है। तो आप लोग देखिए यहाँ पे इससे रिडक्शन से हमें मिला सिस मिला है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ H two P D quinoline की, ठीक है, तो ठीक है हाइड्रोजन और प्लेटिनम कार्बन से भी क्या होती है, रिडक्शन होती है, जिंक ये भी रिडक्शन करता है, ठीक है, सिंपल ओ एच की एडिशन करता है, और यहाँ पे ये क्या है, ये करता है बर्च रिडक्शन, यानी कि पॉसिबिलिटी इसकी और इसकी ज़्यादा है, मतलब फोर्थ और फर्स्ट हो सकता है, ठीक है। तो अब बात करता हूँ फोर्थ और फर्स्ट में से, देखो यहाँ पे बर्च रिडक्शन होती है, बर्च रिडक्शन में क्या बनता है, हमेशा बर्च रिडक्शन प्रोडक्ट बनता है एंटी वाला, मतलब क्या बनता है, ट्रांस प्रोडक्ट बनता है, तो बर्च रिडक्शन तो नहीं होगी, ठीक है। यहाँ पे आंसर आ जाएगा H two P D C, ये वाला जो है, ये वाला जो है मतलब मोस्ट सुटेबल मेथड है, मोस्ट सुटेबल रिएजेंट है। क्यों, देखो अगर ऐसे मैं वैसे अगर देखो अगर मैं simple H two P D और सी पाऊँ ना, ठीक है, तो यहाँ पे एल्काइन से ये जो है एल्केन बना लेगा, एल्काइन से एल्केन बना लेगा, लेकिन यहाँ पे साथ में क्विनोलिन भी ऐड किया, क्विनोलिन एज अ पॉइजन काम करेगा और ये जो है सिंपल यहाँ पे एल्कीन तक रिएक्शन को स्टॉप कर देगा, और इसमें जो, इससे जो बनने वाला प्रोडक्ट होता है वो होता है सिस बनता है, तो इसका ऑप्शन आ जाएगा ए वाला, ठीक है। अब next question, the correct order of basic strength of, uh, amines in aqueous solution is, ठीक है, क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ठीक है। अगर सिंपल बेसिक स्ट्रेंथ की बात करता है अमीन्स की, तो हम लोगों को पता है जो बेसिक स्ट्रेंथ है अमीन की वो डिपेंड, मतलब बेसिक स्ट्रेंथ जो अमीन की होती है वो क्या होती है, मतलब सिंपली अगर मैं बात करूँ टर्शरी सेकेंडरी प्राइमरी ज़्यादा बेसिक होते हैं, लेकिन इस क्वेश्चन में ऐसा नहीं लगाना, यहाँ पे इस क्वेश्चन में इसने बोल दिया इन एक्वस सॉल्यूशन is, ठीक है, एक्वस सॉल्यूशन बताना है, तो एक्वस सॉल्यूशन में जो बेसिक स्ट्रेंथ होती है अमीन की वो कुछ फैक्टर्स पे डिपेंड करती है। पहला फैक्टर होता है इंडक्टिव इफेक्ट, ठीक है, इंडक्टिव इफेक्ट क्या है, और सेकंड होता है इसमें सोल्वेशन, क्योंकि एक्वा सोल्यूशन है तो इसमें सोल्वेशन इफेक्ट लगेगा जो कि मेजर रोल प्ले करेगा। और नेक्स्ट है स्टेरिक इफेक्ट, ठीक है, स्टेरिक फैक्टर तीन फैक्टर्स पे डिपेंड करते हैं। इन तीन फैक्टर को अगर मैं सम करूं, ठीक है, सबमिशन करूं, तो हमारे पास अगर मैं डाई मिथाइल मिथाइल के केस में बात करूंगा अगर मैं, ठीक है, तो हमारे पास आता है सेकेंडरी जो है ज़्यादा बेसिक होगा, फिर आएगा प्राइमरी, फिर आएगा टर्शरी। और इस हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो ऑप्शन आएगा वो जो है नंबर फोर वाला ठीक हो जाएगा। सेकेंडरी जो है सबसे ज़्यादा बेसिक होगा, फिर होगा प्राइमरी और फिर होगा टर्शरी, ठीक है। तो बस इतने ही क्वेश्चन जो थे मतलब 2019 के पेपर में थे, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम जो है 2018 के पेपर वगैरह डिस्कस करेंगे, ठीक है। मतलब ऑलमोस्ट मैंने जो है इन तीन चार वीडियोस में ऑलमोस्ट सभी के सभी जो है केमिस्ट्री के क्वेश्चंस खत्म करवा दिए हैं, ठीक है। Thanks for watching.